जय हिंद साथियों, मेरा नाम है Akash maurya और आप सभी लोग का आपके अपने channal all QP study पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, SSc Stenographer में से आप में से बहुत सारे स्टूडेंट हमारे पास कमेंट करके कह रहे हैं कि सर इसका रिजल्ट कब आएगा बता दीजिए प्लीज़ जो है। तो आज की वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि एसएससी के जो है स्टेनोग्राफर का रिजल्ट कब आने वाला है, साथ साथ इसकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या गई हुई है इसके बारे में बात करेंगे है। तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कट ऑफ इसकी क्या जाने वाली है। तो मान के लिए पूरा जो है टोटली मैंने मेंशन किया हुआ है, इसमें है जो है जनरल ओबीसी कैटेगरी नहीं अलग किया हुआ है। तो मान के लिए आप लोगों में से जिसके जो है 125 से जो है 130 के बीच में जो इनके आते हैं, हैं उनका सिलेक्शन फाइनल होने वाला है। बाकी आगे आने वाले वीडियो में आप लोगों को जो है कैटेगरी वाइज यदि आप लोग चाहेंगे तो मैं जो है पिछले वर्ष का जो है उसको जो है डाटा निकालूंगा, उसके बाद पता करूंगा कि आप लोगों को इस बार जो है, क्योंकि क्वेश्चन इस बार थोड़ा आप लोगों का अगली बार से थोड़ा सरल थे थोड़ा है, तो कुछ शिफ्टों में आप लोगों के जो है थोड़ा हार्ड थे है, तो उसका एनालिसिस करके मैं आप लोगों को बता सकता हूँ है कि कितना क्वेश्चन आप लोगों का जो है हार्ड था, कितना क्वेश्चन सरल था, इसके अकॉर्डिंग आप लोगों का कट ऑफ किया जा सकता है। उसके बारे में आप लोगों को चाहेंगे तो एक अलग से वीडियो लेकर आऊँगा, उसमें सारी जानकारी आप लोगों को दे दूँगा। ठीक है, बात कर लेते हैं आप लोगों के रिजल्ट की। तो रिजल्ट आप लोगों का जो है पंद्रह नवंबर को आप लोगों का जो है एग्जाम लिया गया था, उसके लगभग जो है लगभग पच्चीस नवंबर के लगभग आप लोगों का जो है आंसर की भी जारी कर दिया गया था। तो बात करते हैं आप लोगों की जो है इसकी जो है रिजल्ट कब आने वाली। तो रिजल्ट आप लोगों का जो है पिछली बार जो आप लोगों का SSc Stenographer का जो रिजल्ट आया हुआ था वो एग्जाम के लगभग जो है तीन महीने बाद आया हुआ था, लेकिन उस समय जो है कोरोना वायरस चल रहा था, इसके कारण इतना डिले हुआ था। लेकिन इस बार ऐसा नहीं होने वाला है। आप लोगों का जो है पच्चीस जनवरी तक, जी हाँ दोस्तों पच्चीस जनवरी तक है आप लोगों के जो है जो है रिजल्ट आने वाले हैं, हैं। तो इससे पहले ही आएगा, आप लोगों का ज़्यादा समय नहीं लगेगा है। इसके बारे में हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन थी वो यही थी कि आप लोगों की जो है पच्चीस तारीख तक आप लोगों के जो है SSc Stenographer के जो है रिजल्ट आने वाले हैं, हैं। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि पच्चीस तारीख तक आए, क्योंकि अगली बार जो आप लोगों का डिले हुआ था वो कोरोना वायरस के कारण डिले हुआ था। इसका आंसर की भी जारी कर दिया गया है। बाकी रह गया आप लोगों का काम, तो आप लोगों का जो है रिजल्ट का, तो रिजल्ट भी आप लोगों का जल्द ही जारी किया जाएगा है। जैसे ही कोई अपडेट आता है इसके बारे में तुरंत अपने चैनल के माध्यम से मैं आप लोगों को सारी जानकारी बता दूंगा है। तो आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि SSc Stenographer संबंधित जो भी अपडेट हमारे पास आए तुरंत आप लोगों तक मिल जाए। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। जैसे ही हमारे पास कोई नई जानकारी आती है मैं नई वीडियो के साथ फिर से हाजिर हो जाऊँगा। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।